hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और यहाँ पर कर रही हूँ मैं नाश्ते की तैयारी। तो नाश्ते में मैं बना रही हूँ आलू गोभी के पराठे। तो रात को आलू गोभी की सब्ज़ी बनी हुई थी तो वो मैंने रख दी थी, क्योंकि आजकल नाश्ता थोड़ा जल्दी होता है तो सुबह के टाइम पे सब्ज़ी बनाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो आलू गोभी की सब्ज़ी रखी हुई थी तो मैंने सोचा इसके सुबह पराठे बना दूँगी, जल्दी बन जाएंगे। तो आलू गोभी की सब्ज़ी के जो भी पराठे होते हैं वो बहुत टेस्टी लगते हैं। और जब भी हमारे घर में आलू गोभी या फिर आलू मेथी की सब्ज़ी बनती है तो ये पहले ही कह देते हैं कि मेरे लिए नाश्ते में पराठे जो है इसके ज़रूर बना देना। तो इसीलिए मैंने रात को उठा के रख दी थी। तो मैं अपने और इनके लिए तो आलू गोभी के पराठे बना लूँगी, मम्मी आलू गोभी के पराठे नहीं खाएगी, वो जो है सिंपल रोटी बना लेगी, वो खाएगी सब्ज़ी के साथ, पराठे वो कम ही खाती है मम्मी। तो यहाँ पे मैं सेक रही हूँ पराठे। और आलू गोभी की सब्ज़ी इनको इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है, लेकिन उसी सब्ज़ी को अगर मैं पराठों के अंदर भर देती हूँ तो वो इनको बहुत अच्छे लगते हैं। तो ये लॉजिक मेरे को आज तक समझ में नहीं आया। मैं इनसे ही पूछती हूँ कि जो सब्ज़ी मैं तुम्हें बना के देती हूँ वो तुम्हें अच्छी नहीं लगती है, उस सब्ज़ी को पराठों के अंदर भरती हूँ तो वो तुम्हें बहुत अच्छी लगती है। तो मेरे को तो बिल्कुल भी आज तक चीज़ समझ में नहीं आई है। और आलू गोभी की सब्ज़ी के पराठे बनते बहुत टेस्टी है, सच में बहुत ही अलग ही टेस्ट आता है पराठों में। तो यहाँ पे मैंने जल्दी से कर लिया है पराठे रेडी और इसके साथ मैंने निकाल लिया है बटर। तो आइए आप लोग भी कर लीजिए नाश्ता। और सुबह का अगर नाश्ता अच्छा मिल जाता है तो पूरा दिन बहुत अच्छा जाता है। और यहाँ पर ना ये वाली क्लिप मैंने आ, कल कल शूट करी थी ये, तो मैंने इस वाले वीडियो में ऐड कर दी है ये। तो यहाँ पे हम लोग जो है ये जो मेरा डायपर का बिज़नेस है जो मैंने आप सब लोगों को बता रखा है, तो उसी का थोड़ा सा स्टॉक आया था, तो वही हम लोग जो है निकाल रहे थे, सब सेट कर रहे थे देख के कि कौन सा साइज़ का क्या है। क्योंकि ऐसा होता है जब भी कोई स्टॉक आता है तो उसको पहले एक बार खुद से चेक कर लेना चाहिए, क्योंकि भूल चूक किसी से भी हो सकती है। ऐसा नहीं है कि कोई धोखा देने के लिए ही ऐसा करे, लेकिन यह चेक करना वो हमारी ज़िम्मेदारी होती है। तो इसीलिए यहाँ पे मैं सारे पैकेट्स निकाल के मैं चेक कर रही थी कि कोई फटा हुआ ना हो या कोई मिस मतलब कुछ साइज़ में कोई प्रॉब्लम ना हो, कुछ ना हो। और ये वाले डायपर जो आए हैं नए वाले, बहुत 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 ही ज़्यादा बढ़िया है, बिल्कुल इतने अच्छे हैं, सच में मेरे को बहुत अच्छे लगे। और यश के लिए भी यही वाले पहले मैंने यूज़ करे थे, उसके बाद ही मैंने ऑर्डर करा है। और यहाँ पर मैं दोबारा से आ गई हूँ और मैं कर रही हूँ यहाँ पे जो अपनी आलू प्याज की टोकरी होती है उसको साफ़। तो जब भी नए आलू प्याज आते हैं तो उसके बाद मैं टोकरी साफ़ कर देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने गीला कपड़ा ले लिया था, उसी से साफ़ कर रही थी। वैसे तो साफ़ ही थी, लेकिन जब भी आते हैं ना आलू प्याज तो फिर पूरी अच्छी तरह से क्लीनिंग हो जाती है, सही रहता है। और ये वाली ऐसी होती है ना, इस पर न्यूज़पेपर लगाना पड़ता है, वरना जो छोटे छोटे आलू हो प्याज हो कोई भी चीज़ हो तो वो इस पे से बाहर आ जाती है। तो यहाँ पे मैं न्यूज़पेपर निकाल रही थी, लगा रही थी। और जो पुराने वाले न्यूज़पेपर थे वो मैंने हटा दिए थे क्योंकि उसमें मिट्टी भी हो गई थी। और आजकल नए आलू में तो बहुत मिट्टी होती है।
तो यहाँ पे मैंने प्याज थी वो नीचे डाल दी थी और अब की बार ना मैं तीन वाली जो आती है वो लूँगी, ये मेरे को छोटी पड़ती है। तो जैसे और भी छोटी मोटी चीज़ें होती है वो भी आ जाती है, जैसे लहसुन अदरक रखना है। तो यहाँ पे मैंने इसको साफ़ कर दिया था और मिट्टी मिट्टी हो गई थी तो उसको भी मैं साफ़ कर रही थी, क्योंकि नए आलू में तो बहुत ज़्यादा मिट्टी होती है। तो यहाँ पे हो गया है मेरा काम ख़त्म और उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पर मैं निकाल रही हूँ कीनू का जूस। और मेरे पास कमेंट्स भी आए थे कि आप ये वाली जो जूसर जो है, ये मेरा जूस की मशीन है कि इसको दिखाना दोबारा से। और पूछ रहे थे कि कितने की है, कैसी है, तो मेरे को तो ये बहुत अच्छी लगी। और रेट का मुझे शायद इतना पता नहीं, अंदाज़ा नहीं है, मेरे ख्याल से हज़ार से पंद्रह सौ के बीच की है ये। आ, मुझे याद नहीं है इतना, लेकिन ये बहुत अच्छी है। और आजकल जैसे सर्दियों में कीनू आते हैं, संतरे आते हैं, तो उसके लिए तो बहुत ही बढ़िया रहती है। तो यहाँ पे ना मैंने तीन कीनू का रस निकाला है और देखिए कितना सारा निकल गया है। और ये जितना भी है ना बिल्कुल हंड्रेड परसेंट प्योर है। और बाहर तो जितने भी होते हैं डिब्बे वाले जो होते हैं वो होते हैं सिंथेटिक टाइप के होते हैं, प्रिजर्वेटिव वाले। तो यहाँ पे जूस हो गया था मेरा, निकल गया था, बहुत टेस्टी था। उसके बाद मैं यहाँ पे आ गई हूँ और मैं काट रही हूँ यहाँ पे हरी प्याज। तो हरी प्याज मैंने ले रखी थी, दो दिन हो गए इसको, तो इसको मैंने थोड़ा सा ना छाट के रख दिया था, जो नीचे की थोड़ी सी ख़राब लग रही थी, तो मैंने बोला इसको काट के रख देती हूँ। और जैसी कोई सब्जी कटती है आप लोगों को पता ही होगा, यश आ जाता है देखते हुए। तो आप लोग भी बताना आपके जिन जिन के छोटे बच्चे हैं तो क्या और सारे बच्चे ऐसे ही करते हैं? मैं किसी भी काम में लगी होती हूँ तो यश आ जाता है, खासकर जब भी सब्जी कटती है तब ज़रूर आता है वो देखने के लिए, छेड़खानी करने के लिए। और अब मैं आ गई हूँ दिन के खाने की कर रही हूँ तैयारी। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ आज पुलाव। तो यहाँ पे मैंने कुकर में डाल दिया है ऑयल, उसमें डाल दिए थोड़े से खड़े मसाले और जीरा डाल दिया है। खड़े मसालों में मेरे पास तेज़ पत्ता था, काली मिर्च थी और लौंग थी, तो वो मैंने डाल दी है। बड़ी इलायची मेरे पास नहीं है और छोटी इलायची भी ख़त्म हो रही थी, तो जो था मेरे पास वो मैंने डाल दिया। और मसालों में सिंपल कुटा हुआ धनिया, हल्दी, नमक, मिर्च वो डाला है। और सब्जियाँ मेरे पास थी तो मैंने डाल दी। इसमें गोभी थी मेरे पास, मटर थी, गाजर, आलू वो मैंने डाल दी। शिमला मिर्च भी थी पर वो मैंने नहीं डाली, शिमला मिर्च मुझे अच्छी नहीं लगती है पुलाव में। और इसके साथ ही मैंने थोड़ी सी ये न्यूट्री नेकेट जो होती है ये भी मैंने गर्म पानी में अच्छी तरीके से इसको खद्दे लगा के और फिर पानी में अच्छी तरह से वॉश करके वो भी मैंने इसमें डाल दिए है। और अब डाल दूँगी ये चावल। और पुलाव ना मुझे इस तरीके का बहुत अच्छा लगता है जिसमें सब्जियाँ खूब सारी हो, तब अच्छा लगता है। और सिंपल मटर आलू का तो वैसे बनता रहता है, लेकिन जब खूब सारी सब्जियाँ होती है तब अलग ही टेस्ट आता है। तो यहाँ पे ना आ, मैंने दूसरी वाली गैस में शिफ्ट कर दिया था कुकर को क्योंकि टाइम लग रहा था। और यहाँ पे मैं कर रही हूँ पल्लड़ छौंकने की तैयारी। तो तेल में मैंने डाल दी थी दाना मेथी और हल्दी नमक मिर्च डाल दिया है और अब इसको हल्का सा चला लिया है मैंने। और अब इसको फिटी हुई जो दही है उसमें थोड़ा सा पानी भी मिलाया था मैंने, उसमें डाल दूँगी इसको। और हम लोग इसको पल्लड़ कहते हैं, पता नहीं आ, सब जगह क्या होता है कि हर चीज़ को अलग अलग नाम से पुकारा जाता है, तो हम लोग इसको पल्लड़ कहते हैं। और थोड़ा सा इसको पतला रखते हैं, गाढ़ा नहीं होता है ये। जैसे छौंकी हुई जो दही होती है उसमें तो हम पानी नहीं मिलाते हैं, लेकिन जो पल्लड़ होता है उसको थोड़ा सा पतला करते हैं। तो ये तो दही का बनाया है, वैसे जो है मट्ठा जो होता है उसका भी बनता है ये।
और यहाँ पे मेरा पुलाव हो गया रेडी और दो दो सीटी में आराम से हो जाता है, पुलाव में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो अब यहाँ पे मैं निकाल लूँगी प्लेट। तो यहाँ पे पुलाव निकाल रही हूँ मैं और बहुत अच्छा खिला खिला बनाया है और गाजर डाल के बहुत अच्छा टेस्ट आता है। गाजर हो गई, ये जो चीज़ें होती है ना, जो मौसम की होती है सब्जियाँ, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ऊपर से डाल दूँगी मैं देसी घी तो पुलाव के साथ तो अगर देसी घी ना हो तो उसका मज़ा बिल्कुल अधूरा रहता है। और इसके साथ ही जो मैंने पल्लड़ चौका था वो निकाल लूँगी और थोड़ा सा मैंने निकाल लिया है आम का अचार। तो दिन का खाना हो गया रेडी और आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए। और यहाँ पर मैं लेकर आ गई हूँ बाहर खाना। थोड़ा सा जब मैं खाती हूँ तो यश को भी बुला लेती हूँ। थोड़ा बहुत ज़्यादा तो नहीं खाता है वो, लेकिन फिर भी अगर बच्चा थोड़ा सा भी खा ले तो अच्छा लगता है। बस जब भी उसका खाने का टाइम होता है तो उसको इधर उधर जो है मस्ती सूझती है। खाने के लिए बहुत दिक्कत करते हैं बच्चे। तो बस जैसे तैसे करके मैं खुद जब खा रही होती हूँ या ये खा रहे होते हैं, मम्मी खा रही होती है तो हम तभी उसको खिलाने की कोशिश करते हैं। क्योंकि जब सब लोग खाते हैं ना तो बच्चे को भी देख के लगता है कि हाँ खा रहे हैं तो वो भी थोड़ा सा कोशिश करता है। और अगर अलग से लेके मैं बैठती हूँ उसको अकेले खिलाने के लिए तब तो वो बिल्कुल भी नहीं खाता है। तो यहाँ पे धूप में बैठ के मैं खाना खा रही थी, इनको खिला दिया था मैंने बस और मम्मी ने भी खा लिया था। Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। और टाइम हो रहा है, इस टाइम बज रहे हैं साढ़े चार, शाम के साढ़े चार बज चुके हैं। दिन के खाने के बाद सब काम करने के बाद, किचन निपटाने के बाद थोड़ी देर के लिए मैंने रेस्ट करा है। थोड़ी देर के लिए सो गई थी क्योंकि यश सो गया था और आज तो सुबह साढ़े सात बजे से उठा हुआ है वो। तो दिन में ज़रा सी देर के लिए मैंने बोला अब मेरे को रेस्ट ज़रूर चाहिए क्योंकि थक जाती हूँ काम से। और सच में इतना ज़्यादा काम है ना घर पे, बच्चे को भी संभालना है, फिर रो, रोज़ का जो काम होता है वो भी होता है, एक्स्ट्रा भी काम आ जाता है, फिर ऊपर से यूट्यूब का भी काम होता है और ऊपर से मेरा जो बिजनेस है diaper का उसका भी काम है। तो सच में कभी-कभी तो मैं इतनी थक जाती हूँ ना, इतना बुरा हाल हो जाता है मेरा। तो मैं इनको अक्सर बोलती हूँ, मैं बोलती हूँ कि ये तो जो है मेरे साथ इतनी ज़्यादा नाइंसाफ़ी है, नाइंसाफ़ी है कि मतलब सब लेडीज़ जितनी भी होती है ना, जो जो अपने ससुराल में रहती है और कभी-कभी तो परेशान बिल्कुल एकदम हो जाती है कि भई यार मतलब बिल्कुल जो है परेशान होकर जो है बोल देती कि भैया हम तो जा रहे हैं मायके कि बस थक चुके हैं, या मतलब कुछ भी मतलब होता है ना, जैसे पति पत्नी की नोक झोंक होती है, लड़ाई होती है, हँसी मजाक में वैसे भी कभी भी होती है, तो धमकियाँ देती है ना सारी लेडीज़ कि भैया मैं जा रही हूँ अपने मायके, आऊँगी इतने दिन बाद। तो मैंने इनको बोलती हूँ, मैं बोलती यार मेरी तो किस्मत ऐसी है, मैं तो वो भी तुम्हें जो है ना धमकी नहीं दे सकती कि मैं मायके जा रही हूँ। तो मेरी तो ये बहुत बड़ी मजबूरी है सच में, किसी भी लेडीज़ की सबसे बड़ी मजबूरी यही होती है कि वो मायके नहीं जा सकती। क्यों और मेरे साथ तो ये, मैं तो ऑलरेडी मायके में ही रहती हूँ, अब ससुराल जाने की तो धमकी इनको दे नहीं सकती कि चलो भैया मैं जा रही तुम्हारे घर। तो वही है। और कभी-कभी सच में इतना ज़्यादा थक जाती हूँ ना, सच में पूरा दिन भर मतलब अपने लिए बहुत कम टाइम निकल पाता है। मैं मतलब पूरे दिन भर में कोई दिन ऐसा होता है जैसे आज थोड़ी देर आधा पौना घंटा मैंने रेस्ट कर लिया, पूरे दिन में मेरे को आधा पौना घंटा भी रेस्ट नहीं मिलता है। जब मेरा रेस्ट करने का टाइम होता है तब मुझे एडिटिंग करनी पड़ती है या यूट्यूब का काम करना पड़ता है और फिर थोड़ा थोड़ा अपना जो मेरा डायपर का बिजनेस है अब वो भी बढ़ रहा है, वो भी ऑनलाइन भी स्टार्ट कर रही हूँ मैं और अभी जो है नया स्टॉक भी आ रहे हैं वो भी सब मतलब बहुत मुश्किल होता है। अब मैं सोच भी रही हूँ, मेरे को कमेंट भी आया था कि आप ऐसा करो एक हाउस हेल्पर रख लो कोई जो मतलब आपके जो काम में मदद कर दे, तो देख रही हूँ शायद आने वाले टाइम में रख लूँ। पर ये होता है ना कि काम वाली रखनी हो, कुछ भी चीज़ों हम अपने खर्चे बढ़ा लेते हैं, लेकिन हमारी पहले इनकम होनी चाहिए तभी हम अपने खर्चे बढ़ाएं। तो इनकम थोड़ी स्टार्ट हो जाएगी, जैसे मेरा डायपर का बिजनेस थोड़ा और अच्छा चल जाएगा या यूट्यूब का और अच्छा हो जाएगा तो तब कोशिश करूँगी रख लूँगी मैं, क्योंकि वैसे मेरे को भी यही लगता है कि मुझे ज़रूरत है। अगर मैं काम वाली रख लूँगी, हाउस हेल्पर रख लूँगी तो उससे ना मैं और चीज़ों में थोड़ा और ज़्यादा ध्यान दे सकूँगी, जैसे अपने बिजनेस पे, यूट्यूब में। अभी क्या होता है मेरे को बहुत जो है ना टाइम कम मिल पाता है इन दोनों चीज़ों के लिए। इन दोनों चीज़ों को मैं अच्छा टाइम देना चाहती हूँ, बिज़नेस को भी यूट्यूब को भी। यूट्यूब और बिज़नेस दोनों से जो है ना मुझे सच में मन से बहुत ज़्यादा लगाव है, मेरे को बहुत प्यार है। मैं चाहती हूँ कि इन दोनों चीज़ों में मैं बहुत तरक्की करूँ और अपना ज़्यादा से ज़्यादा समय दूँ और इन दोनों चीज़ों को भी ज़्यादा समय देना चाहती हूँ और यश को भी बहुत सारा समय देना चाहती हूँ। <coughs> तो यही है कि बस थोड़ा सा होता है ना मैनेज करना मुश्किल हो जाता है, पर धीरे धीरे अब थोड़ा सा यश भी बड़ा हो जाएगा तो थोड़ी सी मेरे को हेल्प हो जाएगी, क्योंकि अभी बहुत छोटा है तो उसके साथ थोड़ा ज़्यादा टाइम स्पेंड करना पड़ता है, हर चीज़ देखनी पड़ती है उसके साथ। तो बस यही था थोड़ा सा मेरे को। आज भी मैं बहुत थोड़े दिन से तो ऐसा हो रहा है ना, जब काम का बहुत ज़्यादा हो जाता है ना तो थोड़ा सा परेशानी हो ही जाती है। मैं तो बहुत जल्दी परेशान हो जाती हूँ, मेरी आदत है, मेरी सबसे बड़ी जो है ना मेरे अंदर मेरे को खुद को लगता है कि मेरे अंदर कमी है कि मैं बहुत जल्दी ना वो हो जाती हूँ, मतलब होपलेस सी हो जाती हूँ, मतलब कोई भी चीज़ ये नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो रहा, ये क्यों हो गया, तो वो, वो मेरे अंदर कमी है, वो मैं उस चीज़ को एक्सेप्ट करती हूँ कि मेरे अंदर ये कमी है। मैं हर छोटी छोटी चीज़ों को लेकर बहुत जल्दी परेशान हो जाती हूँ। तो चलिए मिलती हूँ आप लोगों से थोड़ी देर में और देखती हूँ जाके क्या क्या काम करना है। शाम के टाइम का भी होता है काम, ऐसा नहीं है। तो अभी जाके देखती हूँ, चाय करती हूँ और उसके बाद देखती हूँ आज शाम को कुछ बनाने की सोचा है, देखती हूँ बना पाती हूँ कि नहीं बना पाती हूँ। तो चलिए मिलती हूँ आप लोगों से थोड़ी देर। और यहाँ पर हम लोग आए हैं छत पे, शाम का टाइम है, इस टाइम बज रहे होंगे पाँच और मैं आई थी ऊपर छत पे कपड़े उठाने के लिए, मैं और मम्मी और यश को भी ले आए थे हम। तो रोज़ शाम को हम जब भी ऊपर छत पे आते हैं कपड़े लेने, उसको भी ले आते हैं। और यहाँ पे उसकी चल रही थी मस्ती। और अब जैसे जैसे यश बड़ा हो रहा है तो उनको अपने जो है ना कपड़ों की पहचान हो गई है, तो वो अपने सारे कपड़े जो है अपने आप लेके चल रहा है। और मैं मांग रही थी उससे कि मेरे को दे दो ना, बिल्कुल भी नहीं दे रहा था वो। और उसको बड़ा अच्छा लगता है, जैसे खुली खुली जगह होती है, जैसे छत है ना, तो उसको बहुत अच्छा लगता है, खुश होता है वो। और कपड़े लेके ऐसे चल रहा था तो बहुत अच्छा लग रहा था। मैंने सोचा चलो इसका जल्दी से जो है वीडियो बनाती हूँ, आप लोगों को भी दिखाती हूँ। और अच्छा लगता है जब बच्चे ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं। और अब जैसे जैसे वो बड़ा हो रहा है ना तो बिल्कुल जो है ऐसे चीज़ों को पहचानने लगा है, अपनी हर चीज़ पहचानने लग गया है वो, तो बड़ा अच्छा लगता है।
और अब मैं आ गई हूँ नीचे, इस टाइम बज रहे होगे लगभग छः और मैं बना रही हूँ आज चाउमीन। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में डाल दिया था ऑयल और उसमें डाल दी है सब्जियाँ। और सब्जियों में मैंने डाली है एक तो हरी प्याज, शिमला मिर्च और सिंपल प्याज और हरी प्याज और गाजर। तो मेरे पास तीन चार सब्जियाँ जो भी थी वो मैंने डाल दी। और जो चाउमीन हो गई, इसमें ना मेरे को सब्जियाँ बहुत अच्छी लगती है, मतलब नूडल्स जो होती है वो कम हो, लेकिन जो वेजिटेबल्स होती है वो ज़्यादा अच्छी लगती है मुझे। तो यहाँ पे मैंने इसको तीन चार मिनट तक खूब अच्छी तेज़ आंच में इसको पका लिया था सब्जियों को। और उसके बाद ये जो नूडल है इसको मैंने पहले ही जो है बॉईल करके और फिर जो है ठंडे पानी से निकाल के और इसमें ना थोड़ा सा ऑयल लगा लिया था। ऑयल लगाने से क्या होता है ना, ये चिपचिपी सी नहीं होती, वरना आपस में चिपक जाती है। और उसके बाद मैं इसमें ऊपर से डाल दूँगी ये चिंग्स का जो चाउमीन मसाला आता है वो डाल दूँगी। तो दो पैकेट डाले हैं मैंने, क्योंकि चाउमीन की थोड़ी क्वांटिटी ज़्यादा थी। और ये जो मसाला आता है ना, सच में ये इतना बढ़िया है ना, इसको डालने के बाद आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि जो हम घर पे वैसे बनाते हैं ना सॉसेज वगैरह डाल के, उसमें ना वैसा टेस्ट नहीं आता जैसे बाज़ार वालों का आता है। लेकिन इस तरीके से अगर आप ये मसाला डाल के बनाओगे ना, बिल्कुल बाज़ार वाला टेस्ट आएगा। और ऊपर से वैसे मैंने थोड़ा सा ना काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा चिली सॉस डाल दिया। वैसे इसमें कुछ डालने की ज़रूरत नहीं होती है, इसमें जो है नमक तक आपको डालने की ज़रूरत नहीं होती है, बिल्कुल सब कुछ है इसमें, ना सॉस डालना है कोई, ना नमक डालना है, कुछ नहीं। और बिल्कुल जो है ऐसी टेस्ट आती है जैसे हम बाज़ार रेस्टोरेंट में खाते हैं। और मेरे को ना इसका कलर भी बहुत अच्छा लगता है। मेरे को डार्क कलर की जो चाउमीन होती है, नूडल्स होती है, वो अच्छी नहीं लगती है, जो लाइट कलर की होती है वो अच्छी लगती है। और मैं यहाँ पे चाउमीन बना रही थी, पीछे से जो है यश भी आके चेक कर रहा था कि मम्मी क्या कर रही है, लेकिन उसको चाउमीन मिलेगी नहीं। ऐसी चीज़ें मैं बिल्कुल नहीं खिलाती यश को, चाहे घर की हो तब भी नहीं खिलाती, क्योंकि मैदा जो होता है बच्चों के लिए तो ठीक नहीं होता है, तो इसलिए नहीं देती हूँ उसको। तो यहाँ पे मेरी चाउमीन एकदम झटपट बन के हो गई है तैयार। तो यहाँ पे नूडल्स निकाल दी है मैंने। तो आ जाइए आप भी नूडल्स का मज़ा ले लीजिए। और बिल्कुल दिखने में जैसे ये मार्केट की लग रही है ना, बिल्कुल खाने में भी एकदम बिल्कुल मार्केट की लग रही है। तो आप भी एक बार घर पे बना।